Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Polity का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन और Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र संघीय क्षेत्र की सूची में गलती से सम्मिलित किया गया है? मतलब कौन सा संघीय क्षेत्र या संघीय राज्य नहीं है या केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? त्रिपुरा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यह आह्वान किसने किया है कि प्रकृति को वापस जाओ? यह आह्वान किसने किया था? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? रूसो ने। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 1956 में भारत में राज्यों के पुनर्गठन का आधार क्या था? जल्दी बताइए। तो आधार क्या था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा भाषा। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू और कश्मीर को विशेष स्थिति प्रदान करता था? नॉट है। तो कौन सा अनुच्छेद? तो आपका सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद 370। पहला ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से एक भारत संघ का सहराज्य था और बाद में पूरा राज्य बन गया, वह कौन सा था? तो सही आंसर हो जाएगा आपका सिक्किम। इसको 35वें संविधान संशोधन के द्वारा सहराज्य बनाया गया, फिर बाद में 36वें संविधान संशोधन के द्वारा इसको भारत का पूर्ण राज्य बनाया गया। दूसरा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं, चाहे आप यूपीएसआई की तैयारी कर लीजिए, चाहे यूपी लेखपाल, यूपी ट्रिपल एससी, पीटी, उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी आगामी एग्जाम हैं उस सभी कोर्सेज की तैयारी या सभी एग्जाम की तैयारी आप अनअकैडमी पर कर सकते हैं, क्योंकि अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर सारे कोर्स चलाए जा रहे हैं। 7 अक्टूबर से आपका यूपी लेखपाल का बैच स्टार्ट हो गया। 11 अक्टूबर से देख लीजिए सर आपका आर ओ ए आर ओ का बैच स्टार्ट हो जाएगा। 13 अक्टूबर से देख लीजिए, अगर आप यूपी पीएससी को 2022 मान करके, टारगेट मान करके तैयारी कर रहे हैं तो ये वाला बैच 13 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें बेस्ट एजुकेटर आपको अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाते हुए मिलेंगे। और अनअकैडमी पर एक बहुत खतरनाक ऑफर चल रहा है, मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर, यानी कि अगर आप एक साल का सब्सक्रिप्शन परचेस करोगे तो आपको 3 महीने का एडिशनल सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री मिलेगा। और सबसे अच्छी बात मुझे अनअकैडमी की यही लगती है कि आप जिस भी कैटेगरी के अंदर कोर्स या सब्सक्रिप्शन परचेस करते हो तो उस कैटेगरी में जितने भी कोर्स चलाए जा रहे होंगे आप सभी को एक्सेस कर पाओगे, जो कि सबसे अच्छी बात है।
डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप जरूर से एक बार विजिट कीजिएगा और सब्सक्रिप्शन जो है वो परचेस कर लीजिएगा। सबसे सब्सक्रिप्शन परचेस करने के दौरान आप अपने चैनल का नाम INDIANSTUDY अप्लाई कीजिएगा तो आपको इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। आपको हर एक कोर्स के लिए अलग से पैसे देने की जरूरत नहीं है। अगर आप सब्सक्रिप्शन परचेस कर लेते हैं तो आपको हर एक कोर्स को एक्सेस करने का मौका मिलेगा जो भी अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पर या यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी कैटेगरी कैटेगरी के अंदर चलाया जा रहा होगा। आप टेस्ट सीरीज भी देख पाएंगे, यानी कि लाइव टेस्ट सीरीज में आप अपना पार्टिसिपेट भी कर पाएंगे। बहुत सारी आपको लोगों के लिए बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं अगर आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन जो है वो परचेस करते हो। ठीक है, तो इतना ही बताना था। तो आप परचेस कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, और जब परचेस करो तो Refrral Code की जगह INDIANSTUDY जरूर से अप्लाई कीजिएगा। अब देख लेते हैं next question. Next question, Shri Krishna समिति जो 2011 में जनता के सामने लाई गई किससे संबंधित थी? तो किससे संबंधित थी? अलग तेलंगाना राज्य की मांग से। और आप सभी लोग जानते हैं कि 2 जून 2014 को फिर तेलंगाना राज्य का भी गठन कर दिया गया था आंध्र प्रदेश से अलग करके। भारत में पृथक राज्य आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो भारत में पृथक राज्य आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? तो सही आंसर हो जाएगा बढ़ते क्षेत्रीय असंतुलन। पृथक राज्य की मांग का मुख्य कारण विकास का समान रूप से नहीं होना है, जिससे क्षेत्रीय असंतुलन के कारण अलगाववादी विचारधारा का उदय होता है। तो बढ़ते क्षेत्रीय असंतुलन के कारण पृथक राज्य आंदोलन का मुख्य कारण था ये। पहला ऑप्शन करेक्ट। इसके आधार पर किसी सरकार को संघीय या एकात्मक शासन के रूप में वर्गीकृत किया गया है, किसके आधार पर? तो सही आंसर हो जाएगा केंद्र और राज्यों के बीच संबंध के आधार पर। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है वो आपको पहचानना है। जल्दी बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है। भाग दो में नागरिकता है, बिल्कुल है। भाग तीन में मूल अधिकार बिल्कुल है। भाग चार में राज्य की नीति नेतृत्व बिल्कुल है। भाग पाँच में मौलिक कर्तव्य, बस यही गलत है, मौलिक कर्तव्य भाग फोर्थ ए में है। ठीक है, तो ध्यान रखना, चौथा ऑप्शन करेक्ट है। भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची में किसके संबंध से उपबंध है? तो सातवीं अनुसूची में क्या है, सिंपल है, बता सकते। सूचियों का वर्णन है, यानी कि संघ, राज्य और समवर्ती सूची। चौथा ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से आठवीं अनुसूची में कौन उल्लेखित नहीं है? कौन सी भाषा? तो कौन सी भाषा उल्लेखित नहीं है? अंग्रेजी। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। भारत का कौन सा संघ शासित प्रदेश ऐसा है कि जिसमें चार जिले हैं, किंतु एक भी किंतु उसके किसी भी जिले की सीमा उसके अन्य किसी जिले से नहीं लगती? कितना बेहतरीन क्वेश्चन है, बताओ। तो कौन सा एक राज्य है या केंद्र शासित प्रदेश है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका पुदुचेरी। पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किस वर्ष सिक्किम भारतीय संघ का बाईसवां राज्य बना? बताया था अभी छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। किस वर्ष बना?
1975 में, चौथा ऑप्शन करेक्ट। हाल ही में आंध्र प्रदेश से अलग कर एक नए राज्य तेलंगाना का गठन हुआ, इससे भारतीय संविधान की किस सूची में परिवर्तन होता है? तो किस सूची में परिवर्तन होता है? अनुसूची एक। भारत में किसी भी नए राज्य का गठन या किसी राज्य की सीमा में बदलाव किया जाता है तो अनुसूची एक में परिवर्तन करना होगा। पहला ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक, यहाँ पर लिख लो अनुच्छेद एक भारत को क्या घोषित करता है? तो अनुच्छेद एक जो है वो भारत को एक संघ के रूप में घोषित करता है। भारत जो है वो राज्यों का संघ है, यानी कि एक राज्य संघ है। पहला ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान में अपशिष्ट शक्तियां किसको सौंपी गई? देखो अपशिष्ट शक्तियां जब केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा हुआ तो ऐसी शक्तियां जिस पर किसी का भी अधिकार नहीं है, यानी कि केंद्र और राज्यों के बीच कुछ शक्तियां जो बची रह गई उसको बोलते हैं अपशिष्ट शक्तियां, और जिन पर किसी का भी अधिकार नहीं हुआ तो फिर उन अपशिष्ट शक्तियों को केंद्र को दे दिया गया जिस पर केंद्र का अधिकार हुआ फिर, ठीक है। तो अपशिष्ट शक्तियों किसको सौंपी गई? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा केवल संघ संसद को, है ना। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सर आपके सामने, कर्नाटक का एकीकरण किस वर्ष किया गया? तो कर्नाटक का एकीकरण किस वर्ष किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा 1956 में ही। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट, चौदह राज्यों के साथ और छह केंद्र शासित प्रदेशों के साथ किया गया था। एक स्वतंत्र राज्य के रूप में तेलंगाना की रचना मुख्य रूप से किसके परिणाम स्वरूप है? तेलंगाना जो राज्य बना कौन सी लोकसभा में बना था? पंद्रहवीं लोकसभा में, क्योंकि दो हजार दो, दो जून दो हज़ार चौदह को बना था, दो हज़ार चौदह में पंद्रहवीं लोकसभा जो है स्थापित थी। तीसरा option correct. Next question, Telangana राज्य किसका विभाजन है? यानी कि तेलंगाना राज्य किससे अलग होकर बना था? आंध्र प्रदेश से अलग होकर के। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। धार आयोग और जेवीपी समिति के गठन का उद्देश्य क्या था? तो इसके गठन का उद्देश्य क्या था? भाषाई आधार पर आधारित राज्यों के पुनर्गठन की व्यवहार्यता देखना। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत के बंटवारे की घोषणा किस तारीख को की गई? तो किस तारीख को की गई थी? तो सही आंसर हो जाएगा आपका तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान की छठी अनुसूची का पालन नहीं करता जो जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका नागालैंड। छठी अनुसूची में कौन से राज्य हैं? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। तो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम नहीं था तो मिजोरम चौथा होगा, जबकि नागालैंड नहीं है तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बीमारू में एम किस राज्य को दर्शाता है? तो बीमारू में एम जो है वो किस राज्य को दर्शाता है?
तो आपका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश को। देखो बी आई से हो जाएगा आपका बिहार, एम ए से हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश, आर से हो जाएगा राजस्थान और यू से हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश। समझ रहे हैं? तो इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और फिर इसके अनुसार आपको आंसर बताना है। वो कह रहा है नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा की प्रादेशिक मांगों को देखते हुए भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए से लेकर तीन सौ इकहत्तर आई तक अंतर्विष्ट हैं। बिल्कुल पहला बिल्कुल सही है, ये नागालैंड से लेकर पूरा कहाँ तक, गोवा तक, तीन सौ इकहत्तर ए से तीन सौ इकहत्तर आई तक उपबंध है, बिल्कुल है। वो कह रहे हैं कि भारत तथा संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधानों में राजतंत्र है किंतु नागरिकता इकहरी है। अब देखो इकहरी नागरिकता हमारे भारत में है लेकिन अमेरिका में तो दोहरी नागरिकता है, तो ये वाला गलत हो जाएगा। ठीक है, चलिए फिर देखो, कोई व्यक्ति जो देशीकरण द्वारा भारत का नागरिक है कभी भी अपनी नागरिकता से वंचित नहीं। नहीं भैया, ऐसा बिल्कुल गलत है। अगर देश विरोधी के रूप में वो काम करता हुआ पाया गया तो उसको भारत की नागरिकता से बिल्कुल वंचित किया जा सकता है, किसी भी आधार पर उसने नागरिकता जो है वो ग्रहण की हो। ठीक है, तो ये भी गलत है। तो केवल और केवल पहला ही सही हो जाएगा, तो चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। लास्ट क्वेश्चन देखो कि किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 25 Polity के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।